कम एक नमस्कार एक बार फिर से आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे हिंदी में इश्णा को तरुवादी में हिंदी सत्रांत परिशानिक टर्मेंड जून दोजर बाइस जिसका कोर्स कोड है समय दो घंटे है अधिक तमंग पचास है यहां पर हम देख सकते हैं तो यह जरूर आपको देखना है नोट प्रथम प्रश्णा निवारे से इसमें किनी तीन प्रश्णों के उत्तर दीजिए यह पड़ते हैं निमखित गद्यांस में किनी दोकी संदर्व सहीद व्यक्या कीजिए आज इसकी संदर्व सहीद व्यक्या करना है आज वह पूजन ग्रेज से निकले तो देखा दुखी चमार घास का गठाली बैठा है दुखी उन्हें देखते ही उट खड़ा हुआ उन्हें सास्टांग दंडवत करके हाथ बांध कर खड़ा हो गया यहते जैसरी मुर्थी देखकर उसका हिदय सरदा से परड़िपूर हो गया कितने दिव्य मुर्थी थी छोटा सा गोल मट उलाद में चिकना सीर फूले गाल प्रमतेश से प्रदीप आंखे रोरी और चंद अंदेवताओं की प लाइस सगुन बेचार ना है कम बर्जी होगे खा पड़िये दोनों मित्रों को जीवन में पहली बार ऐसा साविका पड़ा कि सारा दिन बेद गया और खाने का तिनका भी न मिला समझ में आयता था यह कैसा स्वामी है इससे तो गया फिर भी अच्छा है यहां कई भैसे थी कई बकरियां कई गोड़े कई गद्ये पर किसी के सामने चारा ना था गया मतलब गाय है यहां पर सब जमीन पर मूर्दों की तरह पड़े थे कई तो इतने कमजोर हो गए कि खड़े भी नहीं हो सकते थे सारा दिन दोनों मित्र भाटक की ओड़ टक टक ही लगाये ताकते र पूल मती की संपूल आत्मा मानो इस बज्जर पास से चितकार करने लगी उसके मुख से जलती वे चिनकारियों के बाती है सब्द निकल पड़े मैंने घर बनवाया है मैंने संपत्ति जोड़ी है मैंने तुम्हें जन मदिया है पाला है और आज मैं इस घर में गैर हूं उसके च्छा में खड़ी हो नहीं सकती अगर यह कानू नहीं तो इसमें आग लग जाए घवलाय समुष्तिर बाव से कड़ा हो गया जैसा बहता पानी मेड से रुग गया भैका धुआ जो लोगों के हिज़े पर छा गया था एक एक हट गया उनके चेहरे कठो रुग गया तो यह हो गया आपका सप्रसंग व्याख्या करना था आप क्वेशन दो प्रेमुचंत की राष्टवाद बिषयक देश्थी पर प्रकास टालिए उनकी कहानियों में वड़ित राष्टवाद का विसलेशन कीजिये Q3. प्रेमचन्द की कहानी कला के मूल ततों का विसलेशन कीजिए Q4. मनोब्रिती कहानी की समिच्छा कीजिए Q5. गुल्ली डंडा कहानी की प्रासंगिकता को रिखांगित कीजिए Q6. इदगा कहानी की मूल संबेदना को असपस्ट कीजिए Q7. किनी दोपर टिपड़ी लिखिए Q है धार्मिक पाखंड और प्रेमचन्द Q है समर्यात्रा देशप्राम और राष्टी चितना गाप्रतिदार्ष Q है प्रेमचन्द की नारी भी से एक द्रिष्टी Q है सवासेर गेहूं Q कहानी का मूल प्रदीप बाद्य बताईए तो यहां पर 7 Q आपके समाप्द होएं 7 में से आपको कितने Q करने हैं 7 में से आपको करने हैं 4 Q लेकिन पहला प्रश्ण निवार रहे है और पहला जो गद्यान दिया है उसमें कवखा गवगा चार दिया है तीन आपसान आपको मिल रहे है इक्स्ट्रा तो आपको कैसे लगा है जरू बताईएगा मिलते हैं नए वीडियो के साथ जय हिंद जय भारत